जम्मू कश्मीर में चार दिनों में चार आतंकी हमले, नौ श्रद्धालुओं की मौत, मुठभेड़ में एसओजी का कांस्टेबल घायल। राहुल गांधी ने पीएम पर साधा निशाना, कहा पीएम बधाइयों का जवाब देने में व्यस्त, जबकि जनता आतंकवाद से त्रस्त।
जम्मू कश्मीर के Reasi, Kathua और Doda में पिछले चार दिनों में चार आतंकी घटनाएं हुई हैं। इन घटनाओं में नौ श्रद्धालुओं की मौत हो गई, एक जवान शहीद हो गया और दो आतंकी मारे गए हैं। चारों घटनाओं में छह जवानों समेत कुल उनचास लोग घायल हुए हैं। कुपवाड़ा में शब्बीर अहमद नाम के एक और ओवरग्राउंड वर्कर को पकड़ा गया है, जो आतंकियों की मदद कर रहा था। उसके पास से हथियार भी बरामद किए हैं। अब आपको चारों आतंकी घटनाओं के बारे में बताते हैं। तारीख 12 जून रात साढ़े आठ बजे जम्मू के Doda के गंडों में कोटा टॉप में आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ हो गई थी। इसमें स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप का एक कांस्टेबल फरीद अहमद जख्मी हो गया। फिलहाल उन्हें इलाज के लिए गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में भर्ती करवाया हुआ है। इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। इसके अलावा दूसरा हमला 11 जून रात एक दो बजे के बीच हुआ। स्थान Doda जम्मू। आतंकियों ने Doda के भद्रवाह पठानकोट मार्ग पर चार राष्ट्रीय राइफल्स और पुलिस की जॉइंट चेक पोस्ट पर फायरिंग की थी। पांच जवान और एक स्पेशल पुलिस ऑफिसर घायल हो गए थे। हमले की जिम्मेवारी आतंकवादी संगठन कश्मीर टाइगर्स ने ली है। इसके बाद तीसरा हमला 11 जून देर शाम 8 बजे स्थान Kathua जम्मू में हुआ। पाकिस्तान बॉर्डर से लगे हीरानगर के सैदा सुखल गांव में दो आतंकियों ने घरों का दरवाजा खटखटाकर पानी मांगा। ग्रामीणों को शक हुआ तो दरवाजे बंद कर शोर मचाने लगे। आतंकियों ने फायरिंग की, एक ग्रामीण घायल हो गया। डीआईजी और एसएसपी पहुंचे तो एक आतंकी ने उनकी गाड़ी पर फायरिंग कर दी। ग्रेनेड फेंकने के दौरान वह मारा गया। 12 जून को लगातार दूसरे दिन जारी मुठभेड़ में एक और आतंकी मारा गया। पुलिस ने आतंकी के पास से अमेरिकी निर्मित एम फोर कार्बाइन बरामद की है। ऑपरेशन अभी भी जारी है क्योंकि सुरक्षा बलों को एक और आतंकी के छिपे होने की आशंका है। चौथा हमला बेहद ही खतरनाक था। तारीख 9 जून शाम छह बजकर पंद्रह मिनट, स्थान Reasi जम्मू में हुआ था। मोदी सरकार के शपथ के दिन कंदा इलाके में शिवखोड़ी से कटरा जा रही बस पर आतंकियों ने 25 से 30 राउंड फायरिंग की। इसमें ड्राइवर को गोली लगी, बस खाई में गिरी, नौ श्रद्धालुओं की मौत हो गई, इकतालीस लोग घायल हो गए। पुलिस ने संदिग्ध आतंकी का स्केच जारी किया है, 20 लाख रुपए का इनाम भी रखा है। 200 से ज्यादा लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। सर्च ऑपरेशन अभी भी जारी है। Kathua ऑपरेशन में सुरक्षा बलों ने आतंकियों का सामान बरामद किया है।
इसमें तीन मैगजीन, पॉलीथीन में पिचहत्तर राउंड, तीन जिंदा ग्रेनेड, एक लाख इंडियन करेंसी, खाने पीने का सामान जिसमें पाकिस्तान में बनी चॉकलेट, सूखे चने पैकेट, पाकिस्तान में बनी दवाइयाँ और इंजेक्शन, पेन किलर, एक सिरिंज, ए फोर बैटरी के दो पैक, एक हैंडसेट, एक एम फोर कार्बाइन और ए के फोर्टी सेवन शामिल है। वहीं इन हमलों के चलते जम्मू कश्मीर में हुए आतंकी हमलों पर नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा, हमारे पड़ोसी के साथ अभी भी समस्याएं हैं। सैन्य कार्रवाई से ये समस्याएं हल नहीं होंगी। जब तक हम अपने पड़ोसियों से बात नहीं करेंगे, हम इस हमले को नहीं रोक सकते हैं। उन्होंने कहा कि बॉर्डर के जरिए आतंकी आ रहे हैं और वे आते रहेंगे। कल जो भी सरकार होगी उसे यह सब झेलना पड़ेगा। वहीं जम्मू कश्मीर में आतंकी हमले में शहीद हुए जवान कबीर दास उइके की पार्थिव देह आज मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में लाई जा रही है। उनके पैतृक गांव पुलपुल डोम में अंतिम संस्कार किया जाएगा। वहीं जम्मू कश्मीर में लगातार हो रहे आतंकवादी हमलों को लेकर कांग्रेस पार्टी ने और राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। राहुल गांधी ने हमलों को लेकर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपना गुस्सा जाहिर किया है। राहुल गांधी ने एक्स पर लिखा, बधाई संदेशों का जवाब देने में व्यस्त नरेंद्र मोदी को जम्मू कश्मीर में निर्ममता से मौत के घाट उतार दिए गई श्रद्धालुओं के परिवारों की चीखें तक नहीं सुनाई दे रही हैं। राहुल गांधी ने आगे लिखा, Reasi, Kathua और Doda में पिछले तीन दिनों में तीन अलग-अलग आतंकी घटनाएं हो रही हैं, लेकिन प्रधानमंत्री अब भी जश्न में मग्न है। देश जवाब मांग रहा है, आखिर भाजपा सरकार में आतंकी हमलों की साजिश रचने वाले पकड़े क्यों नहीं जाते? फिलहाल के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Janta Darbar News. मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।